हेलो दोस्तो ये है होंडा एक्टिवा 7G जो की काफी जल्दी इंडिया में लॉंच होने वाली है और कितना प्राइस होगा इसका क्या-क्या न्यू फीचर्स इसमें देखने के लिए मिलेंगे ये सारी डिटेल आपको इस वीडियो में मिलने वाली है तो चली वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं दोस्तो फ्रेंट की बात करें तो इसमें LED हेड्लैंप्स मिलेंगे हलो जन इंडिकेटर्स मिलेंगे और इंडिकेटर्स के नीचे क्रोम फिनिश भी मिलेगी बाकी जो इसका front का design है ये अभी वाली Activa से similar होगा दूसरा change इसके tires में होगा अब new Activa में 12 इंच का tire मिलेगा front में और disc brake भी इसमें मिलेगा और दोस्तो new design के alloy wheels भी Activa 7G में मिलने वाले हैं अगर suspension की बात करें तो front में telescopic और rear में spring loaded hydraulic suspension इसमें मिलने वाले हैं जो कि इसकी riding quality को और भी जादा comfortable बना देंगे दोस्तो इसके engine की बात करें तो इसमें 124.92cc का single slender 4 stroke liquid cooled F5 BS6 engine मिलेगा जो की power produce करता है 11.33 HP की और torque generate करता है 11.6 Nm का अब rear look की बात करें तो दोस्तो इसके rear को पूरी तरह से redesign करा गया है इसके rear में काफी जादा major changes किये गई है इसमें बिल्कुल new design की tail light मिलेगी जो की काफी अच्छी लग रही है देखने में बिल्कुल sharp design की tail light मिलने वाली है new grab handle मिलेगा और काफी बढ़ा इसमें पीछे की side mud flap भी मिलेगा और दोस्तो इसके meter console की बात करें तो इसमें fully digital meter console अभी नहीं मिलेगा इसमें analog और digital की combination में meter console मिलेगा जैसे की अभी activa में आता है लेकिन जो meter console का design है ये थोड़ा सा change कर दिया गया है अब इसमें new design का meter console मिलेगा अगर बात करें इसके handle bar की तो right में आपको self start का button मिल जाएगा और left side में high beam low beam के controls मिलेगे और honor मिलेगा और साथ में उसके नीचे आप देख सकते indicators के control मिलेगे और दोस्तो एक और बड़ी change की बात करें तो वो इसकी boot space में देखने के लिए मिलेगा अब new Activa 7G में 37 liter की boot space मिलेगी और इसकी seat की बात करें तो इसमें काफी soft cushioning की single seat मिलेगी और जो seat height है ये इसकी रहेगी 760 mm की और साथ में काफी अच्छी इसमें 138 mm की ground clearance भी मिलने वाली है तो दोस्तो इसके looks की बात हो गई, features की बात हो गई अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को like कर देना, share कर देना और अभी तक आपने इस channel को subscribe नहीं कराए तो दोस्तो channel को subscribe कर लेना और bell icon भी प्रेस कर देना ताकि आपको bikes के और car के new updates मिलते रहें Thanks for watching